ब्येस्पी सुप्रीमो मायावती ने समाजवादी पार्टी पर तीखा हमला किया है। उन्होंने कहा है कि समाजवादी पार्टी दलित विरोधी है जिससे उन्होंने अपनी जान का खत्रा भी बता है। मायवदी ने इसे लेकर अपने सोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर कई पोस्ट के और कहा कि सपा अती पिछलों के साथ साथ जबरदस्त दलत विरोधी बाटी भी है। हाला कि बीएसपी ने पिछले लोग सभा आम चुनाव में सपा से गड़ बंधन करके इनके दलत विरोधी चाल, चरित्रो और चहरे का को थोड़ा बदलने का प्रयास भी किया था। लेकिन चुनाव खत्म होने के बाद ही सपा दुबारा अपने दलत विरोधी जातिवादी इजंडे पर आ गई। प्रत्रकारों ने जब उनसे इंडिया ब्लॉक में मयावती और बस्पा को शामिल करने के बारे में सवाल किया। तो उन्होंने तंस भरे लहजे में पूछा उसके बाद का भरोसा आप दिलाओगे। बाद भरोसे की है। अगर वो आती हैं तो आप में से कौन भरोसा दिलाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक हाली में हुई इंडिया ब्लॉक की बैठक में अखलेश यादव ने बीएसपी को शामल करने के प्रती असहमती चताई थी। आपको बतादें कि बसपा और सपा ने यूपी में 2019 का लोक सभाच चनाव गट बंधन में लड़ा था। उनके गट बंधन की तीसरी पार्टी रालोट थी। बीएसपी ने 10 सीटे जीती थी जबकि सपा को 5 सीटों पर जीत मिली थी। आरलटी खाता भी नहीं खोल सकी।